नमस्कार नेशन डियूज में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूँ मंजुल मंजुरी और बुलेटिन के शुरुआत करेंगे सबसे बड़ी खबर से वो है बहु चर्चत रुपेश हत्याकान का खुलासा जी हाँ पटना पुलिस ने 22 दिन के बाद रुपेश हत्याकान का खुलासा कर दिया है पटना के सस्पी उपेंदर कुमार शर्मा ने बताया कि रुपेश सिंके हत्यार रोड रेस की वजह से हुई थी पटना के रहने वाले चार अपराधियों ने इस घटना को अंजाम दिया था पुलिस ने मामले में मुख्यारोपी रितुराज को गिरफ कर लिया है गिरफ्तार अपराधी के पास से पुलिस ने हतियार गोली बाई के लावा अन समान भी जब्क किये है वह अन की गिरफ्तारी के लिए च्छापे मारी कर रही है दूसरी और रुपेश के परिजनों ने पुलिस की जाँच को सीरे से नका दिया है उन्होंने गरफ्तार किया तो हमें वेट करते सकनी करने का वह इसका आफर है इसके अमसट रगा है शीन शांबर से उसी इलाकिये में जो गनाही नगर है वहां के देला से लिड़ा से भादिया होई है वो हुं कुछ ऐसा कि अपना बात बता कि पुलिस के इस खुलासे के बाद और क्या कुछ जानकारी निकल कर सामने हारे इस पर जादा जानकारी क्लिए हमारे साथ हमारे सही होगी लाइब वजुद है उतकर्ष उतकर्ष बाइस दिन का लंबा इंतिजार और इसके बाद रोड रेज का मामला सामने आना क्या लगता है आपको पुलिस क्या कुछ छुपा रही है या फिर सच बोल रही है तिहां मंजल करीम तीन हफ़ते बीच गए जहां एक तरफ सरकार की किरके ली हो रही थी और पुलिस वभाग पे लगतार सवाल उठ रहे थे उसके बाद काफी मसक्कत के बाद हमें लगता है कि पुलिस ने आज प्रेस कॉंट्स की है उसके बाद आज उन्होंने खुलासा क कि रुपे सद्रेक्ट कोई शर्यंत्र था एक तरफ उनके परिवार जो परिजन है वो कह रहे हैं कि यह पुझा पुलिस है वो नाकमी है और लगातार जूट बोल रही है और दूसरे तरफ पुलिस एक वादा कर रही है लोगों से कि हमने अपरादियों को पकड़ लिया है जो एक अपरादी पकड़ गए है उसका नाम रितुराज है उसे पटना में छापे मारी के दौरान पकड़ा गया है फिलहाल तीन लोग फरार है उतकर्ष डवंबर में यह रोडरेज की घटना घटी जैसा कि पुलिस ने बताया और आरोपी भी अबात कबूल कर रहा है ले जहां पुलिस की बातों से तो ऐसा ही लग रहा है कि वो एक सुक्रिप्ट बना के लोगों के सामने प्रेस कॉणफर कर बता रही थी कि इस तरीके से वो अपराधी आए और रूपेस की हत्या कर दी हालां कि दो महीने बाद रोड रेस दो महीने पहले हुआ और उसके बाद उसकी हत्या दो महीने बाद की गई करीब दो महीने लग गए इस चीजों को होने में ऐसा सरकार और पुलिस का कहना है पर जो परिजन है वो इस चीज को सिरे से नाकार रहे हैं उनका कहना है कि इसके पीछे कहीं न कहीं कोई और लोग भी जरूर सामिल है परिजनों से क्या जता ही बरत रही है या फिर कोई ऐसे लोग है जो पुलिस को जबरन रोक रहे हैं इस मामले में ज़्यादा तफ्तीश करने में और पुलिस का जो लगतार जैसी बाते सामने आ रही है कि जो चार लड़के थे उन्हें हिरासत में एक को लिया गया है तीन जो है वो अभी भी फ फलता प्राप्त किया है पर जो परिवार है वो फिलाल अभी भी नराज चल रही है उनका सीधा सीधी कहना है कि आप फोटेज निकालने सीसी टीवी निकालने और चेक करने कि ये रोड रेस का मामला नहीं है कहीं न कहीं कुछ लोगों का इसमें हाथ है जो इस केस को आगे